नमस्कार, आज बात MXPlayer पे जारी हुई मिनी सीरीज चीज केक के बारे में। चीज केक टीवीएफ का क्रिएशन है और MXPlayer पे इसे जारी किया गया है। टीवीएफ की छाप आप इस पूरी सीरीज में देख सकते हैं। तो सबसे पहले एक खूबसूरत बात से शुरुआत, और चीज़ केक की जो सबसे खूबसूरत बात है वो चीज़ केक खुद है। यहाँ चीज़ केक मतलब किसी खाने के आइटम के बारे में बात नहीं हो रही है। चीज़ केक एक बेहद खूबसूरत कुत्ता है, गोल्डन रिट्रीवर ब्रीड का, और अगर आप पेट लवर्स हैं तो आपके लिए ये सीरीज बहुत ही स्पेशल है। चीज़ केक कहानी है नील और समीरा की। नील की भूमिका में है जितेंद्र कुमार और समीरा है आकांक्षा ठाकुर। इन लोगों को आपने टीवीएफ में अलग-अलग वीडियोस में अलग-अलग रोल में देखा होगा। तो नील और समीरा ने लव मैरिज की है, एक साथ रहते हैं, लेकिन इनके लव मैरिज में से लव गायब हो चुका है। ये साथ रहते हैं लेकिन साथ नहीं है। इन्होंने एक नियम बना रखा है कि एक ही ब्रेकफास्ट टेबल पे एक साथ ब्रेकफास्ट करेंगे सुबह, लेकिन जब वो साथ होते हैं तो फिर अपने अपने में ही खोए होते हैं। इनकी जो ज़िंदगी है वो एक बड़े शहर में भागदौड़ से उत्पन्न हुई जो भी दिक्कतें हो सकती हैं उससे घिरी हुई है। दोनों प्रोफेशनल लाइफ में भी बहुत खुश नहीं है, वहाँ उनको कई शिकायतें हैं, और जो निजी जीवन है उसमें भी कई तरह की जो समस्याएँ हैं इनसे ये घिरे हुए हैं। इतना ज़्यादा घिरे हुए हैं कि आपस की जो बातचीत है वो हो रही है, लेकिन बहुत ही फॉर्मल, और ये अपने व्यूज़, अपने आइडियाज़ और अपने इमोशंस भी अब शेयर नहीं कर रहे हैं। हालांकि सीरीज में दिखाया गया है कि इनकी शादी को तीन साल हो चुके हैं, लेकिन इनके पास कोई बच्चा नहीं है और इन्होंने कहिए कि अपने कैरियर के चक्कर में किसी बच्चे की प्लानिंग नहीं की है। फिर इनके जीवन में गलती से ही सही ये चीज़ केक आ जाता है, और चीज़ केक के आने के बाद दोनों वाइफ और हस्बैंड के बीच कुछ आर्गुमेंट्स भी होती हैं, और फिर आकर के वो एक इक्विलिब्रियम पे आते हैं कि ठीक है, चीज़ केक इनके साथ रहेगा। और जब चीज़ केक इनके साथ रह रहा है तो इनके जीवन में किस तरह से परिवर्तन आता है और ये किस तरह से कहिए कि अपनी छोटी-छोटी ग्रंथियों से आज़ाद होते हैं, ये आप इस सीरीज़ में देखेंगे। एक कपल की बॉन्डिंग बढ़ाने में एक बच्चे की भूमिका बहुत ज़्यादा होती है। बच्चे के माध्यम से जो कपल है वो अपने बचपन को तो जीता ही है, वो जिम्मेदारी लेना सीखता है, वो खुद बड़ा होता है बच्चे के साथ-साथ। तो यहाँ बच्चा तो नहीं है इस कपल के बीच में, लेकिन जब एक डॉग आ जाता है या कहिए एक जिम्मेदारी आती है तो फिर इनके बीच बहुत ही एक सुखद चेंज आता है। और यहाँ इन दोनों कपल्स के बीच प्यार मोहब्बत के बहुत छोटे-छोटे टुकड़े आपको देखने को मिलेंगे, और जो एक केमिस्ट्री होती है अर्बन यूथ की, वो आपको यहाँ देखेगी।
पाँच एपिसोड की स्मूथ सी कहानी है, बस थोड़ा सा एक टर्न आखिरी एपिसोड में आता है। कहानी प्रेडिक्टेबल है, आप समझ सकते हैं कि अब आगे क्या होगा, लेकिन जो एक जुड़ाव है या कहिए जो एक मोहब्बत का एसेंस है यहाँ, वो आपको बांधे रखता है। टीवीएफ की खासियत ये रही है कि वो इमोशंस को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं और यहाँ भी आपको इमोशंस का एक बढ़िया झोंका देखने को मिलेगा। बात करें एक्टिंग की, जितेंद्र कुमार है नील की भूमिका में और नील की भूमिका इन्होंने बड़े अच्छे से निभाई है। जितेंद्र जो हैं वो कई तरह की भूमिकाएं हालांकि करते रहे हैं, लेकिन जो एक शाई कैरेक्टर है या कहिए कि थोड़ा सा शर्मीला सा युवा जो स्मॉल टाउन से मेट्रो सिटी में आ गया है, उसकी भूमिका करने में तो इनको महारत हासिल है और आप यहाँ उसकी भी एक झलक देखेंगे। एक दृश्य ऐसा आता है जब जितेंद्र एक पार्टी छोड़ के चाय की टपरी पे आ जाते हैं और वहाँ वो कितने सहज दिखते हैं। बहुत ही बेहतरीन अदाकारी जितेंद्र ने की है। समीरा की भूमिका में है आकांक्षा ठाकुर। आकांक्षा ठाकुर के कहिए कि अभिनय में आपको एक ज़बरदस्त परिवर्तन यहाँ देखने को मिलेगा। बहुत ही बेहतरीन इन्होंने अदायगी की है। और इस सीरीज में एक खास बात और है जो टीवीएफ में रहते हुए आपने नहीं देखा था। टीवीएफ में किसी भी सीरीज में, टीवीएफ की किसी भी सीरीज में शायद किस सीन नहीं है, लेकिन ये पहली सीरीज है जिसमें आप जितेंद्र और आकांक्षा का एक किसिंग सीन देखेंगे। चीजकेक की भूमिका में है आर्यन और जो कहिए आइसिंग ऑन द केक है वो है कुमार वरुण। कुमार वरुण की यहाँ ज़बरदस्त कॉमेडी आपको दिखती है, इनकी कॉमिक टाइमिंग वैसे भी बहुत ज़बरदस्त है और यहाँ कई सारे दृश्य आपको हैं जो बहुत ही गुदगुदाएंगे और उसका पूरा श्रेय कुमार वरुण को दिया जा सकता है। महेश मांजरेकर एक छोटी सी भूमिका में है, लेकिन महेश एक बहुत अच्छे कलाकार हैं और छोटी सी भी भूमिका में वो जंचे बहुत हैं। पलाश वासवानी ने ये सीरीज़ बहुत ही प्यार से बनाई है और बहुत ही गहराई में जाकर के बनाई है। इस सीरीज़ में आप डॉग्स के बारे में कुछ ऐसी बातें जानेंगे, कुछ ऐसी चीज़ें आपको पता लगेंगी जो शायद आप पहले नहीं जानते थे या आपको आश्चर्यचकित वो कर सकती है। सीरीज़ कहिए कि बहुत ही कसी हुई है, कहीं भी आपको बोर नहीं करती है और अगर आप चाहें तो एक साथ ही पूरी की पूरी सीरीज़ देख करके ख़त्म कर सकते हैं। तो चीज़ केक के बारे में आज इतनी ही चर्चा। आगे किसी और सीरीज़, किसी और टॉपिक और किसी और ऐप के बारे में जानकारी लेकर के मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक आप मेरे वीडियोस को देखिए, मेरे चैनल को पसंद करिए और यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।